स्वागत है आप सभी का Education Key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों देखिए, बीपीएससी की तरफ से आज दो नोटिफिकेशन जारी हुए हैं। काफ़ी लंबे समय के बाद ये नोटिफिकेशन जो है bpsc tre 3 को लेकर और bpsc tre 2 को लेकर दो नोटिफिकेशन यहाँ जारी किए गए हैं। पर ये जो नोटिफिकेशन है ये उन सभी शिक्षकों के लिए है जो कि गेस्ट टीचर के रूप में यहाँ पर अभी तक बिहार सरकार में कार्यरत हैं और उनको यहाँ पर मौका मिला है कि वो आवेदन कर सके। और ये जो मौका मिला है उन सभी गेस्ट टीचर को, उनके अनुभव के आधार पे भी उनको यहाँ पर जो है वेटेज मिलेगा। तो चलिए समझते हैं क्या है मैटर यहाँ पर। दोस्तों इस नोटिफिकेशन को यहाँ से हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी कोई देख रहे हैं यहाँ पर कि ये जो नोटिफिकेशन है ये एडवर्टीजमेंट संख्या 22/2024 यानी कि tre 3 को लेकर है, जहां पर माननीय उच्च न्यायालय पटना के द्वारा सी डब्ल्यू जे सी संख्या, ये जो देखिए 2270/2024 एक केस संख्या है जिसमें कि संदीप कुमार झा बनाम बिहार सरकार जो है और अन्य हैं इसमें शामिल। अब देखिए 29 मई 2024 को पारित आदेश और शिक्षा विभाग के संकल्प संख्या ज्ञापन संख्या 51 के तहत यहाँ पर 25/1/2018 के तहत सेवा में लिए गए वैसे अतिथि शिक्षक, ध्यान से समझिएगा, वैसे अतिथि शिक्षक जो कि कार्यरत थे बिहार सरकार में, ठीक है, और उनके लिए ये अपडेट है कि यहाँ पर जो भी बिहार राज्य सरकार को लेकर नियुक्त और स्थानांतरण, अनुशासनिक और कार्रवाई और सेवा शर्तें नियमावली 2023 के द्वारा उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद के लिए, अब उच्च माध्यमिक यानी कि क्लास 11 से 12 तक की ये चर्चा हो रही है। जी हाँ, नियुक्त हुए हेतु यहाँ पर निर्धारित अर्हता धारित करते हैं उनको आयोग जो है विज्ञापन संख्या 22/2024 यानी कि tre 3 में प्रत्येक वर्ष के लिए सेवा अवधि के लिए 5 अंक देगी। तो एक तो पहले आपको आवेदन करना होगा, इसका एग्जाम देना होगा। जब आपका मेरिट बनेगा उसके दौरान, जैसे कि मान लीजिए कि आपका जितना भी मार्क्स आया उसके बाद आपके एक्सपीरियंस के आधार पे आपको हर साल का 5 अंक मिलेगा, और 2 साल है तो 10 अंक मिलेगा, 3 साल का एक्सपीरियंस है तो 15 अंक मिलेगा, 4 साल है तो 20 और, और 5 साल है तो 25 अंक भी मिल सकते हैं। अब 25 साल से मैक्सिमम आपको यहाँ पे जो है वेटेज नहीं मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे यही बातें लिखी गई है। अब यहाँ पे चीजें एक और लिखी गई है कि उक्त के अधिभार में, है ना, उक्त के अधिभार अतिथि शिक्षकों के नियुक्ति पत्र और संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा निर्गत अनुभव प्रमाण पत्र के आधार पर ये देय होगा। आपका जांच भी किया जाएगा, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। और जब आप गेस्ट टीचर के तौर पे यहाँ पे रिक्रूट हुए थे 2018 के दौरान, वही शिक्षकों को यहाँ पर मौका मिला। देखिए उनके विषय को भी बताया गया है। तो तदालोक के उक्त के संकल्प संख्या शिक्षा विभाग के पत्रांक संख्या इतने 31 मई 2024 के आलोक में सब्जेक्ट अंग्रेजी, गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, प्राणी शास्त्र और वनस्पति शास्त्र में नियुक्ति अतिथि शिक्षक को विद्यालय अध्यापक के कक्षा 11 से 12 में नियुक्ति हेतु अर्हता धारित करते हैं और उनमें, उनमें से ऑनलाइन जो है आवेदन करने के लिए आपको आगे प्रोत्साहित करते हैं, यानी कि आगे बढ़ाते हैं। अब यहाँ पे आपके लिए लिंक एक्टिवेट होगा, ये दोस्तों बता दें।
कि इसके आलोक में सूचित किया जाता है कि वैसे अतिथि शिक्षक जिनके द्वारा पूर्व में उक्त विज्ञापन हेतु प्रकाशित विज्ञापन के अंतर्गत निर्धारित तिथि में ऑनलाइन आवेदन नहीं किया गया हो, वे दिनांक 4 जून से लेकर 10 जून तक ऑनलाइन आवेदन करेंगे। चूँकि क्या है कि बहुत सारे ऐसे गेस्ट टीचर थे जिन्होंने आवेदन किया था, ठीक है, उनका सिलेक्शन भी हो गया बहुत सारे लोगों का, लेकिन जो लोग नहीं कर पाए थे और जिन्होंने ये कंप्लेन किया उनको यहाँ पर 4 जून से 10 जून का मौका दिया जा रहा है कि आप ऑनलाइन आवेदन कर सकें। और वैसे अतिथि शिक्षक जिनके द्वारा पूर्व में उक्त विज्ञापन हेतु ऑनलाइन आवेदन किया जा चुका है, वे वर्णित तिथि के अंतर्गत अपने प्राप्त यूजर नेम और पासवर्ड लॉगिन करके डैशबोर्ड पर अपना जो है इंटर एक्सपीरियंस डिटेल को डालना है। अब देखिए, जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है तो वो तो नए सिरे से फॉर्म भरेंगे ही, लेकिन जिन्होंने फॉर्म भर दिया है वो अपना एक्सपीरियंस डिटेल डालेंगे। अब यहाँ पे जो गेस्ट टीचर हैं, ठीक है, सभी के लिए नहीं बोला जा रहा है, सिर्फ गेस्ट टीचर के लिए बोला जा रहा है। वैसे गेस्ट टीचर जिन्होंने फॉर्म तो भर दिया था लेकिन अपना एक्सपीरियंस डिटेल नहीं डाला था, तो उनको ये बोला जा रहा है कि for only guest teacher click here button पे क्लिक करके आपको जो है यहाँ पे क्या करना होगा, तो एक्सपीरियंस डिटेल फिलअप करना होगा। इस प्रक्रिया को पूर्ण करेंगे और उक्त प्रक्रिया नहीं करने की स्थिति में आयोग निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र रहेगा। ये आपका बाकी जितना भी सशर्त है यथावत रहेगा। तो ये तो जानकारी हो गई दोस्तों फॉर्म भरने के लिए। अब इसका जो लिंक चार तारीख से यानी कल से एक्टिवेट होगा, तो मैं आपको एक फॉर्म भर के भी बता दूंगा कि कैसे आपको भरना है। अगर कोई ऐसे गेस्ट टीचर हैं जो कि चाहते हैं कि उनका फॉर्म भर के बताया जाए, तो आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड दे सकते हैं, या फिर नए सिरे से जो फॉर्म भरना है वो मैं फॉर्म भर के भी कल आपको एक वीडियो ज़रूर बना दूंगा, ताकि आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत ना हो। बाकी मैंने इसके रिगार्डिंग BPSC tre 3 का फॉर्म कैसे भरना है वो वीडियो बना के अपडेट किया हुआ है चैनल पे, आप सर्च कर लीजिएगा education key eighty six BPSC TRE 3 form कैसे भरें, तो आप लोगों को वो वीडियो दिख जाएगा और वैसे ही स्टेप बाय स्टेप करके अपना फॉर्म आप लोग भर लीजिएगा। तो ये तो एक जानकारी हो गई दोस्तों यहाँ पर कि इन सभी पदों के लिए tre 3 में सतासी हज़ार सात सौ चौहत्तर पदों के लिए अब गेस्ट टीचर भी यहाँ पे शामिल होंगे। तो सर कितनी संख्याएं हो सकती हैं अप्रॉक्स, ये सवाल जरूर उठेगा आप लोगों का गेस्ट टीचर का। देखिए मैंने जैसा कहा आप लोग को कि इसमें गेस्ट टीचर बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने पहले आवेदन किया, उनका सिलेक्शन भी हुआ, तो कुल संख्या अगर इन सभी विषयों को लेकर देखा जाए तो मैक्सिमम अगर होगा तो 500 से लेकर 1000 ऐसे शिक्षक होंगे जिन्होंने यहाँ पे फिर से आवेदन करना होगा, है ना, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। और इससे ये सिर्फ और सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ के फॉर्म को ही आपको यहाँ पे भरने वाले शिक्षक हैं, तो इसलिए ज़्यादा आप लोग परेशान ना होंगे। वैसे छात्र जो कि तैयारी में हैं कि हमारा यहाँ पे जो है जो कंपटीशन है वो बढ़ जाएगा, कट ऑफ हाई चला जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। कट ऑफ हाई जाएगा तो एक दो नंबर का फ़र्क पड़ सकता है उन विषयों में सिर्फ जो छः विषय का यहाँ पे नाम दिया गया है। दोस्तों अब दूसरा जो एक नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन को भी हम लोग समझते हैं यहाँ पे। अब ये जो नोटिफिकेशन दिया गया है दोस्तों ये भी बीपीएससी का ही है, लेकिन ये टीआरई टू को लेकर है। जी हाँ, सत्ताईस दो हज़ार तेईस के अंतर्गत अध्यापक की प्रतियोगिता परीक्षा में इम्प्रेशंस में लिप्त अभ्यर्थी को प्रतिवरित यानी कि डिबार करते हुए यानी कि इनको रिजेक्ट करते हुए दिनांक उनतीस बारह दो हज़ार तेईस को आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित किया गया था। अब इनका नाम प्रदर्शित किया गया था, क्रमांक संख्या छः है इनका यहाँ पर अवस्थित है और रोल नंबर इनका दिया गया है, नाम दिया गया है और क्रम संख्या सैंतालीस है यहाँ पर अवस्थित है, इनका रोल नंबर दिया गया है, है ना। तो इन स्थिति में यहाँ पे जो है इनका नाम दिया गया और ये बायोमेट्रिक और ऑनलाइन आवेदन में किए गए दावा सत्यापित हो जाने के कारण प्रतिवारित से मुक्त किए जाते हैं, यानी कि इनको डिबार से हटाया जा रहा है यहाँ पे। और ये एक सूचना है इन दोनों छात्रों के लिए। तो ये डिबार किया गया था इनको, है ना, प्रतिवारित किया गया था, अब ये प्रतिवारित से मुक्त होते हैं दोनों ही छात्र यहाँ पे। तो एक छोटी सी सूचना थी दोस्तों यहाँ पे इस नोटिफिकेशन के तहत। और जो भी डिटेल अभी आएंगे आगे चलकर इन बीपीएससी के द्वारा, है ना, बीपीएससी के माध्यम से जो भी अपडेट आएंगे हम आप तक साझा करते रहेंगे अपने चैनल के माध्यम से। अगर आप लोगों का कोई त्रुटि है, कोई क्वेश्चन है, जरूर पूछिएगा। कल आपको एक वीडियो जरूर मिलेगा जिसमें कि आपको ये बताया जाएगा कि फॉर्म को कैसे भरना है गेस्ट टीचर को, और स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देख के ही फॉर्म आप ज़रूर भरिएगा। अगर कोई इससे डाउट है रिलेटेड तो ज़रूर पूछेगा। और पढ़ाई करते रहिए। एग्जामिनेशन का जो संभावना है ये बताया जा रहा है, बहुत सारे चैनल पर देख रहा हूँ कि ये डेट एक्सटेंड हो सकते हैं, है ना। तो अभी जो भी डेट आया हुआ है उस डेट को आप एक मार्का समझ के जो है तैयारी कीजिए कि उसी डेट को हम लोग मार्क करके पढ़ रहे हैं और उसी डेट पे हम लोग जो है अपना एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। अभी के लिए फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, और मिलेंगे नए अपडेट के साथ। चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा के वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद।